अभी तक हैरी पॉटर की कहानी में हमने सुना कि हैरी को अपने कमरे में एक घरेलू जिन्न डॉबी मिल जाता है और वो हैरी को हॉगवर्ट्स जाने से रोकता है और वो हैरी की चिट्ठियाँ जो उसे उसके दोस्तों ने लिखी थी, उनको भी छुपा देता है। हैरी बहुत परेशान था। डॉबी उनके घर में आए मेहमानों को भी परेशान करता है और उसके अंकल आंटी हैरी को उसके कमरे में लॉक कर देते हैं और कहते हैं कि अब उसे हॉगवर्ट्स यानी कि जादूगरी के स्कूल में जाने नहीं देंगे। हैरी बहुत परेशान था और वो धीरे धीरे सो जाता है। तभी उसे ऐसा लगता है कि उसकी खिड़की को कोई खड़खड़ा रहा है। जब वो उठकर देखता है तो बिल्कुल हैरान हो जाता है। तो चलिए आगे की कहानी सुनते हैं। अध्याय तीन, रॉन का घर। रॉन! हैरी दबी आवाज़ में बोला। फिर वो दबे पांव खिड़की तक आया और उसके पल्ले को ऊपर उठाया ताकि छड़ों के बीच से बात हो सके। रॉन, तुम कैसे? क्या? हैरी जो देख रहा था, जब उसे उसका मतलब समझ में आया तो उसका मुंह खुला रह गया। फिरोजी रंग की एक पुरानी कार हवा में खड़ी हुई थी और रॉन उसकी पिछली खिड़की से बाहर झुका हुआ था। आगे की सीट पर रॉन से बड़े जुड़वा भाई fred और जॉर्ज थे, जो हैरी की तरफ देखकर मुस्कुरा रहे थे। सब ठीक है हैरी? रॉन ने पूछा। क्या बात है, तुमने मेरी चिट्ठियों का जवाब क्यों नहीं दिया? मैंने तुम्हें बारह बार अपने घर आने का संदेश भिजवाया था। फिर डैडी ने घर पर बताया कि मगलुओं के सामने जादू करने की वजह से जादू मंत्रालय ने तुम्हें चेतावनी दी है। वो मैंने नहीं किया और उन्हें कैसे पता चला? वे जादू मंत्रालय में काम करते हैं, रॉन ने कहा। तुम जानते हो, हमें स्कूल से बाहर मंत्रों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। ये बात जो तुम कह रहे हो, हैरी हवा में झूलती हुई कार की तरफ घूरते हुए बोला। रॉन ने कहा, अरे ये उस गिनती में नहीं आएगा। हमने तो ये कार सिर्फ उधार ली है। ये डैडी की कार है, हमने इस पर जादू नहीं किया है। परंतु जिन मगलुओं के साथ तुम रहते हो उनके सामने जादू करना, मैंने तुमसे कहा ना, मैंने जादू नहीं किया, परंतु पूरी बात समझाने में बहुत वक्त लगेगा। देखो, क्या तुम हॉगवर्ट्स में जाकर ये बता सकते हो कि मेरे अंकल और आंटी ने मुझे ताले में बंद कर रखा है और वे मुझे वापस नहीं लौटने दे रहे हैं। जाहिर है मैं खुद को जादू से बाहर नहीं निकाल सकता, क्योंकि मंत्रालय ये सोचेगा मैंने तीन दिनों में दूसरी बार मंत्र का प्रयोग किया है। इसीलिए फालतू की बातें मत करो, रॉन बोला। हम तुम्हें अपने साथ घर ले जाने के लिए आए हैं।
परंतु तुम भी मुझे जादू से बाहर नहीं निकाल सकते। हमें उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। रॉन ने अपना सिर अगली सीट की तरफ़ झटके के साथ घुमाकर मुस्कुराते हुए कहा, तुम भूल रहे हो कि मेरे साथ कौन है। इसे छड़ों में बाँध दो। fred ने हैरी की तरफ़ रस्सी का एक सिरा उछालते हुए कहा, अगर डर्सली दंपति जाग गए तो मुझे जान से मार डालेंगे। हैरी रस्सी को छड़ में बांधते हुए बोला, चिंता मत करो, fred ने कार स्टार्ट करते हुए कहा, और पीछे हट जाओ। हैरी पीछे हटकर छाया में हेडविग के पास खड़ा हो गया। ऐसा लग रहा था जैसे हेडविग को यह एहसास हो गया था कि ये काम कितना महत्वपूर्ण है, इसीलिए वो स्थिर और खामोश रही। कार के इंजन की गड़गड़ाहट तेज होती गई और जब fred ने कार हवा में तेज़ी से आगे बढ़ाई तो अचानक धमाके की आवाज़ के साथ छड़ें खिड़की से अलग हो गईं। हैरी लपक कर खिड़की के पास पहुँचा। उसने देखा कि छड़ें ज़मीन से कुछ फुट ऊपर लटक रही थी और हाँफता हुआ रॉन उन्हें कार में ऊपर की तरफ़ खींच रहा था। तनावग्रस्त हैरी ने कान लगाकर सुना, परंतु उसे डर्सली दंपति के बेडरूम से कोई आवाज़ सुनाई नहीं दी। तब रॉन ने छड़ें कार की पिछली सीट पर रख ली और fred ने कार पीछे करके हैरी की खिड़की से चिपकाकर खड़ी कर दी। रॉन बोला, अंदर आ जाओ, परंतु मेरा हॉगवर्ट्स का सामान, मेरी छड़ी, मेरी जादुई छड़ी, ये सब सामान कहाँ रखा है? सीढ़ियों के नीचे वाली अलमारी में ताले में बंद है और मैं इस कमरे से बाहर नहीं निकल सकता। कोई दिक्कत नहीं है, जॉर्ज आगे की सीट से बोला, रास्ते से हट जाओ हैरी। fred और जॉर्ज सावधानी पूर्वक खिड़की से होते हुए हैरी के कमरे में आए। जब जॉर्ज अपनी जेब से एक साधारण हेयर पिन निकालकर उससे ताला खोलने लगा तो हैरी ने सोचा, इन लोगों का लोहा मानना होगा। fred बोला, बहुत से जादूगर सोचते हैं कि मगलुओं की ये तरकीब सीखना समय की बर्बादी है, परंतु हमें लगता है ये एक ऐसी कला है जिसे सीखना बहुत फायदेमंद है, हालाँकि इसमें समय ज़्यादा लगता है। एक हल्की क्लिक की आवाज़ के साथ दरवाज़ा खुल गया। जॉर्ज फुसफुसाया, अब हम तुम्हारा संदूक लेकर आते हैं, तब तक तुम कमरे से अपना सारा ज़रूरी सामान बटोर कर रॉन को दे दो। जब जुड़वा भाई अंधेरे में सीढ़ियों पर उतरने लगे तो हैरी ने उन्हें धीमे स्वर में चेतावनी दी, सबसे नीचे वाली सीढ़ी से बचकर जाना, वो आवाज़ करती है। हैरी कमरे में चारों तरफ़ भागा और उसने अपना सारा सामान बटोर कर खिड़की में से रॉन को दे दिया। फिर वो संदूक को सीढ़ियों से ऊपर उठाकर लाने में fred और जॉर्ज की मदद करने लगा। हैरी को वर्नन अंकल के खांसने की आवाज़ सुनाई दी। आखिरकार वे तीनों हाँफते हुए ऊपर पहुँचे। फिर हैरी के कमरे से होते हुए वे संदूक को खुली खिड़की तक ले गए।
fred कार में पहुंचकर रॉन के साथ मिलकर संदूक खींचने लगा। हैरी और जॉर्ज कमरे की तरफ़ संदूक से धक्का दे रहे थे। एक एक इंच करके संदूक खिड़की से बाहर खिसकने लगा। वर्नन अंकल दोबारा खांसे। कार के अंदर से संदूक खींच रहे fred ने हाँफते हुए कहा, थोड़ा सा और, बस एक ज़ोर का धक्का। हैरी और जॉर्ज ने संदूक पर अपने कंधों का पूरा ज़ोर लगाया और वो खिड़की से होता हुआ कार की पिछली सीट पर पहुँच गया। ठीक है, अब हम चलते हैं, जॉर्ज फुसफुसाया, परंतु जैसे ही हैरी खिड़की की चौखट पर चढ़ा, अचानक पीछे से उल्लू की जोरदार चीख सुनाई दी। इसके तत्काल बाद उसने वर्नन अंकल के गरजने की आवाज़ सुनी, ये बेहुदा उल्लू, मैं हेडविग को तो भूल ही गया था। जब तक हैरी कमरे में वापस आया, तब तक बाहर का बल्ब जल चुका था। उसने हेडविग का पिंजरा उठाया, भागकर खिड़की तक आया और पिंजरा रॉन को दे दिया। वो खिड़की की मुंडेर पर चढ़ ही रहा था कि तभी वर्नन अंकल ने खुले ताले वाले दरवाजे पर हथौड़ा मारा और वो झटके से खुल गया। एक पल के लिए तो वर्नन अंकल दरवाजे पर ही किसी मूर्ति की तरह स्तब्ध खड़े रह गए। फिर भड़के हुए सांड की तरह गरजते हुए उन्होंने हैरी की तरफ़ छलांग लगाई और उसके पैर के पंजे को पकड़ लिया। रॉन, fred और जॉर्ज हैरी के हाथ पकड़कर अपनी पूरी ताकत से खींचने लगे। पेटूनिया! वर्नन अंकल गरजे, वो भाग रहा है, वो भाग रहा है। बिजली बंधुओं ने एक जोरदार झटका दिया और हैरी का पैर वर्नन अंकल की पकड़ से छूट गया। जैसे ही हैरी कार में आया, उन लोगों ने दरवाज़ा बंद किया। रॉन चीखा, गाड़ी भगाओ fred, और कार चाँद की तरफ़ बढ़ने लगी। हैरी को यकीन नहीं हो रहा था, वो आज़ाद था। उसने कार की खिड़की का कांच नीचे कर लिया और रात की हवा उसके बाल उड़ाने लगी। उसने मुड़कर प्रिवेट ड्राइव की छोटी होती जा रही छतों की तरफ़ देखा। वर्नन अंकल, पेटूनिया आंटी तथा डडली मुँह फाड़कर हैरी की खिड़की से बाहर लटक कर झाँक रहे थे। हैरी चिल्लाया, अगली गर्मियों में मिलेंगे। बिजली बंधु हँसी के मारे दोहरे हो गए और हैरी मुँह फाड़कर मुस्कुराते हुए अपनी सीट पर आराम से बैठ गया। उसने रॉन से कहा, हेडविग को बाहर निकाल दो, वो हमारे पीछे उड़ सकती है, उसे एक जमाने से अपने पंख फैलाने का मौका नहीं मिला है। जॉर्ज ने रॉन को हेयर पिन दी और एक पल बाद हेडविग खुशी से खिड़की के बाहर उड़ रही थी। वो किसी उड़ते हुए भूत की तरह लग रही थी। तो अब पूरी कहानी सुनाओ हैरी, रॉन ने अधीरता से कहा। क्या हुआ था? हैरी ने उन लोगों को डॉबी के बारे में सारी बातें बताई। उसने उन्हें डॉबी की चेतावनी और पुडिंग की दुर्घटना के बारे में बताया। जब उसने अपनी बात पूरी कर ली तो सदमे भरी एक लंबी खामोशी छा गई। आखिरकार fred बोला, बड़ा संदिग्ध मामला है। जॉर्ज सहमत था, निश्चित रूप से चालबाजी है। तो उसने तुम्हें ये नहीं बताया कि ये साजिश कौन कर रहा था?
हैरी ने कहा, मुझे नहीं लगता कि वो बता सकता था। मैंने तुमसे कहा ना, हर बार जब भी वो कोई महत्वपूर्ण बात बताने वाला होता था तो वो दीवार पर अपना सिर ठोकने लगता था। उसने देखा कि fred और जॉर्ज एक दूसरे की तरफ़ देख रहे थे। क्या तुम्हें लगता है कि वो मुझसे झूठ बोल रहा था? हैरी ने पूछा। fred ने कहा, इसे इस तरह से देखो, घरेलू जिन्नों के पास भी जादू की काफ़ी शक्ति होती है, परंतु आमतौर पर वे अपने मालिकों की अनुमति के बिना इसका प्रयोग नहीं कर सकते। मेरा अंदाज़ा है कि डॉबी को तुम्हारे पास इसलिए भेजा गया था ताकि तुम हॉगवर्ट्स वापस ना लौटो। किसी ने तुम्हारे साथ मज़ाक किया है। क्या स्कूल में तुम्हारा कोई दुश्मन है? हाँ। हैरी और रॉन तत्काल एक साथ बोले, ड्रैको मेल्फॉय। हैरी ने स्पष्ट किया, वो मुझसे नफरत करता है। ड्रैको मेल्फॉय? जॉर्ज ने मुड़ते हुए पूछा, लूसियस मेल्फॉय का बेटा तो नहीं? वही होगा, ये कोई बहुत प्रचलित सरनेम नहीं है। हैरी बोला, क्यों? मैंने डैडी को उसके बारे में बातें करते सुना है। जॉर्ज बोला, वो तुम जानते हो कौन का बहुत बड़ा समर्थक है, और जब तुम जानते हो कौन गायब हो गया? fred हैरी की तरफ़ गर्दन मोड़ते हुए बोला तो लूसियस मेल्फॉय ये कहते हुए वापस लौट आया कि उसे गलत समझा गया था। फालतू की बकवास। डैडी सोचते हैं कि वो तुम जानते हो कौन के सबसे खास लोगों में से एक था। हैरी ने मेल्फॉय परिवार के बारे में ये अफवाहें पहले भी सुनी थी और उन्हें सुनकर उसे जरा भी आश्चर्य नहीं हुआ। ड्रैको मेल्फॉय के सामने डडली डर्सली एक दयालु, विचारशील और संवेदनशील बच्चा नज़र आता था। हैरी ने कहा, मैं नहीं जानता कि मेल्फॉय परिवार के पास कोई घरेलू जिन्न है भी या नहीं। fred बोला, देखो, जो भी उसका मालिक होगा वो कोई पुराना जादूगर परिवार होगा और बहुत अमीर होगा। हाँ, मम्मी हमेशा कहती हैं कि काश हमारे पास कपड़ों पर प्रेस करने के लिए घरेलू जिन्न होता, जॉर्ज ने कहा, परंतु हमारे पास तो बस अटारी में एक गंदा बूढ़ा पिशाच है और बगीचे में बौने हैं। घरेलू जिन्न बहुत पुरानी जागीरों और महलों जैसी जगह पर रहते हैं, वो हमारे घर जैसी जगह पर नहीं मिल सकता। हैरी खामोश था, क्योंकि ड्रैको मेल्फॉय के पास हर चीज़ आमतौर पर सर्वश्रेष्ठ होती थी और उसका परिवार बहुत अमीर था, इसलिए वो ये कल्पना भी कर सकता था कि मेल्फॉय एक बड़ी जागीर के महल में अकड़ कर चल रहा है। परिवार के सेवक को भेजकर हैरी को हॉगवर्ट्स पहुँचने से रोकने की हरकत ठीक वैसी ही थी जो मेल्फॉय कर सकता था। क्या हैरी इतना मूर्ख था कि उसने डॉबी की बातों को गंभीरता से ले लिया था? रॉन ने कहा, चाहे जो भी हो, मुझे खुशी है कि हम तुम्हें लेने पहुँच गए। जब तुमने मेरे एक भी खत का जवाब नहीं दिया तो मैं सचमुच चिंतित हो रहा था। मैं पहले तो यही सोचता रहा कि ये एरल की गलती थी।
एरल कौन है? हमारा उल्लू। वो बहुत बूढ़ा हो गया है। ये पहली बार नहीं होगा जब वो खत ना पहुँचा पाया हो। इसीलिए मैंने हरमीज को उधार लेने की कोशिश की। किसको? उस उल्लू को, जिसे मम्मी डैडी ने पर्सी को प्रीफेक्ट बनने पर खरीद कर दिया था, fred आगे की सीट से बोला। परंतु पर्सी उसे उधार देने को तैयार नहीं हुआ, रॉन ने बताया। उसने कहा था कि उसे उसकी ज़रूरत थी। जॉर्ज ने त्योरियाँ चढ़ाते हुए कहा, पर्सी इन छुट्टियों में बहुत अजीब व्यवहार कर रहा है। वो बहुत सी चिट्ठियाँ भेज रहा है और ज़्यादातर समय अपने कमरे में बंद रहता है। मेरा मतलब है, कोई अपने प्रीफेक्ट वाले बिल्ले को आखिर कितनी बार पॉलिश कर सकता है? तुम पश्चिम दिशा में ज़्यादा आगे जा रहे हो, fred, उसने डैशबोर्ड पर लगे दिशा सूचक यंत्र की तरफ़ इशारा करते हुए कहा। fred ने स्टीयरिंग घुमाया। क्या तुम्हारे डैडी जानते हैं कि तुम उनकी कार लाए हो? हैरी ने पूछा और जवाब का अंदाज़ा लगा लिया। अरे नहीं, रॉन ने कहा, उन्हें रात को ऑफ़िस में काम था। उम्मीद है कि हम गैरेज में कार वापस खड़ी कर देंगे और माँ को भी ये पता नहीं चल पाएगा कि हमने कार उड़ाई थी। वैसे तुम्हारे डैडी जादू मंत्रालय में क्या काम करते हैं? रॉन ने कहा, वे सबसे बोरिंग विभाग में काम करते हैं, मगलू वस्तु दुरुपयोग विभाग में। क्या? इसका संबंध जादूगरों द्वारा मगलुओं की चीज़ों पर जादू करने से है, ताकि कहीं वे बाद में गलती से किसी मगलू दुकान या घर पर ना पहुँच जाएँ। जैसे पिछले साल एक बूढ़ी जादूगरनी मर गई और उसका टी सेट मगलुओं की पुरानी वस्तुओं की दुकान में पहुँच गया। एक मगलू महिला उसे खरीदकर घर ले गई और उसमें अपने मित्रों को चाय पिलाने लगी। ये एक बुरे सपने की तरह था। डैडी को हफ्तों तक ओवर टाइम करना पड़ा। हुआ क्या था? केतली बेकाबू हो गई। उसने उबलती हुई चाय सब तरफ़ फैला दी। यही नहीं, एक आदमी अस्पताल में भर्ती हुआ क्योंकि शुगर क्यूब उठाने वाले चिमटे ने उसकी नाक को कसकर पकड़ लिया था। डैडी को पागलों की तरह काम करना पड़ा। ऑफ़िस में वे और बूढ़े परकिंस ही थे जिन्हें इस मामले को दबाने के लिए याददाश्त मिटाने के मंत्र पढ़ने पड़े और बाकी सारी चीज़ें करनी पड़ी। परंतु तुम्हारे डैडी ये कार, fred हंसा। हाँ, डैडी मगलुओं की हर चीज़ के दीवाने हैं। हमारा गैरेज मगलुओं के सामान से भरा है। वे उनका पुर्जा पुर्जा खोलकर उन पर मंत्र पढ़ते हैं और पुर्जों को फिर से जोड़ देते हैं। अगर वे अपने ही घर पर छापा मारें तो उन्हें खुद को सीधे गिरफ़्तार करना पड़ेगा। इससे माँ गुस्से में पागल हो जाती हैं। जॉर्ज ने विंड स्क्रीन से नीचे झांकते हुए कहा, वो रही मुख्य सड़क, हम वहाँ दस मिनट में पहुँच जाएँगे। ये ठीक भी रहेगा क्योंकि उजाला होने वाला है। पूर्व दिशा के आसमान में हल्की गुलाबी चमक दिखने लगी थी। fred ने कार थोड़ी नीचे की। अब हैरी को खेतों और पेड़ों की काली आकृतियाँ दिखी। जॉर्ज ने कहा, हम अपने गाँव से थोड़ा बाहर हैं, जिसका नाम है ऑट्री सेंट कैचपोल। उड़ने वाली कार नीचे उतरती गई। चमकते लाल सूरज का किनारा पेड़ों के बीच से चमक रहा था। उतर गए, fred बोला। जब कार हल्के झटके के साथ ज़मीन पर उतरी, वे एक छोटे से अहाते में एक टूटे फूटे गैरेज के पास उतरे थे और तब हैरी ने पहली बार रॉन का घर देखा। ये ऐसा दिख रहा था मानो कभी पत्थर से बना सुअर का बड़ा दड़बा रहा हो और बाद में इसमें यहाँ वहाँ अतिरिक्त कमरे बनाए गए हों, जब तक कि ये कई मंजिल ऊँचा नहीं बन गया हो। रॉन का घर इतना टेढ़ा दिख रहा था जैसे जादू के बल पर खड़ा हो। हैरी ने सोचा, हो सकता है ये जादू के बल पर ही खड़ा हो। चार पाँच धुएँ वाली चिमनियाँ लाल छत के ऊपर टिकी हुई थी। प्रवेश द्वार के पास ज़मीन पर एक तिरछा साइन बोर्ड लगा था, जिस पर लिखा था, theborrow. घर के प्रवेश द्वार के पास वेलिंगटन जूतों का ढेर लगा था और एक बहुत बड़ी जंग लगी कढ़ाई रखी थी। कई मोटी भूरी मुर्गियाँ आँगन में चोंच मारती हुई घूम रही थी। रॉन बोला, घर कोई खास नहीं है, ये तो बहुत बढ़िया है। हैरी ने प्रिवेट ड्राइव के बारे में सोचते हुए खुशी खुशी कहा। वे कार से उतरकर बाहर आ गए। fred बोला, अब हम बिल्कुल चुपचाप ऊपर की मंजिल पर चलते हैं और इंतज़ार करते हैं कि मम्मी हमें नाश्ते के लिए बुलाएँ। फिर रॉन, तुम सीढ़ियाँ उतरते हुए नीचे आना और कहना, मम्मी देखो रात को कौन आया है। फिर वे हैरी को देखकर खुश हो जाएँगी और किसी को भी ये पता नहीं चलेगा कि हमने कार उड़ाई थी। ठीक है, रॉन बोला, आ जाओ हैरी, मेरा कमरा वहाँ है। रॉन के चेहरे का रंग अचानक मटमैला हरा हो गया। उसकी आँखें घर पर जमी हुई थी। बाकी तीनों पीछे देखने के लिए घूमे। मिसेस वीजली मुर्गियों को तितर बितर करते हुए आँगन पार करती हुई आ रही थी। खास बात ये थी कि नाटी मोटी और दयालु चेहरे वाली ये महिला इस समय खूंखार शेरनी की तरह दिख रही थी। आह, fred बोला, ओ डियर, जॉर्ज ने कहा। मिसेस वीजली उनके सामने आकर रुक गई। कमर पर हाथ रखकर वे अपराधी भाव वाले एक चेहरे से अपराधी भाव वाले दूसरे चेहरे की तरफ़ देख रही थी। उन्होंने फूलों के प्रिंट वाला एप्रन पहन रखा था और उनकी जेब से एक छड़ी बाहर निकल रही थी। तो उन्होंने कहा, गुड मॉर्निंग मम्मी। जॉर्ज ऐसी आवाज़ में बोला जो उसके हिसाब से बहुत जोशीली और सम्मोहक थी। मिसेस वीजली कहर ढाने वाले अंदाज में फुसफुसाई, तुम्हें पता है मैं कितनी चिंता कर रही थी? सॉरी मम्मी, परंतु देखिए हमें ये करना ही था। मिसेस वीजली के तीनों बेटे उनसे लंबे थे, परंतु अपनी माँ के गुस्से के सामने उनकी गर्दनें झुक गईं। बिस्तर खाली, कोई चिट्ठी नहीं, कार गायब, दुर्घटना हो सकती थी। मैं चिंता के मारे पागल हो रही थी, परंतु तुम्हें जरा भी परवाह है?
जब तक मैं ज़िंदा हूँ, ये नहीं चलेगा। जरा ठहरो, तुम्हारे डैडी को लौटने दो। हमें कभी बिल, चार्ली या पर्सी के साथ ऐसी कोई दिक्कत नहीं हुई। पर्सी तो आदर्श है, fred बुदबुदाया। पर्सी को देखकर तुम भी तो कुछ शिक्षा ले सकते हो। मिसेस वीजली fred के सीने में एक उंगली चुभोते हुए चीखी, तुम्हारी जान जा सकती थी, कोई तुम्हें देख सकता था, तुम्हारे पिता की नौकरी जा सकती थी। ऐसा लगा जैसे उनकी डांट घंटों तक चली। चिल्ला चिल्ला कर जब मिसेस वीजली का गला बैठ गया, तब कहीं जाकर वे हैरी की तरफ़ मुड़ी, जो पीछे दुबक गया था। उन्होंने कहा, तुम्हें देखकर मैं बहुत खुश हूँ मेरे बच्चे, अंदर आओ और नाश्ता कर लो। वे पलटकर घर के अंदर चली गईं। हैरी घबरा कर रॉन की तरफ़ देखने लगा, परंतु जब रॉन ने उसका उत्साह बढ़ाते हुए सिर हिलाया तो हैरी उनके पीछे चल दिया। किचन छोटा था और उसमें जगह कम थी। ठीक बीच में लकड़ी की टेबल कुर्सियाँ रखी थीं। हैरी चारों तरफ़ देखते हुए एक कुर्सी के कोने पर बैठ गया। वो इससे पहले कभी किसी जादूगर के घर में नहीं गया था। उसके सामने एक दीवार घड़ी लगी थी जिसमें सिर्फ़ एक ही कांटा था और उसमें अंक भी नहीं थे। उनके बजाय इसके किनारे पर इस तरह की बातें लिखी हुई थीं, जैसे चाय बनाने का समय, मुर्गियों को दाना डालने का समय और तुम्हें देर हो गई है। ऊपर की अलमारी में पुस्तकें तीन लाइनों में गहराई तक एक के ऊपर एक लगी हुई थीं। पुस्तकों के शीर्षक कुछ इस तरह थे: अपने खुद के बनाए पनीर पर जादू करें, बेकिंग का जादू और एक मिनट में दावत जादू से। और अगर हैरी के कान उसे धोखा नहीं दे रहे थे तो सिंक के पास रखे पुराने रेडियो ने अभी ये घोषणा की थी कि जल्दी ही जादूगरनियों का फरमाइशी कार्यक्रम पेश होने वाला है, जिसमें लोकप्रिय जादूगरनी सेलेस्टीना वॉरबेक गाएँगी। मिसेस वीजली चारों तरफ़ घूमते हुए खड़खड़ कर रही थीं और थोड़ी लापरवाही से नाश्ता बना रही थीं। अपने बेटों को गुस्से से घूरते हुए उन्होंने फ्राइंग पैन में कबाब डाले। रह रहकर वे इस तरह की बातें बुदबुदा रही थीं, जैसे नहीं जानती थी कि तुम्हारे ऐसे इरादे थे, कभी इस बात पर यकीन नहीं किया होता। इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है, उन्होंने हैरी को आश्वस्त किया और उसकी प्लेट में आठ नौ कबाब डाल दिए। आर्थर और मैं भी तुम्हें लेकर परेशान थे। अभी पिछली रात को ही हम बातें कर रहे थे कि अगर तुम शुक्रवार तक रॉन की चिट्ठी का जवाब नहीं दोगे तो हम तुम्हें खुद लेने आएँगे, परंतु ये तो हद हो गई। अब वे उसकी प्लेट में तीन तले अंडे रख रही थी। एक गैर कानूनी कार उड़ाकर आधे देश की सैर करना, कोई तुम्हें देख भी सकता था। उन्होंने लापरवाही से सिंक में रखे बर्तनों की तरफ़ अपनी छड़ी हिलाई। बर्तन अपने आप साफ होने लगे और उनके टकराने की हल्की हल्की आवाज़ें आने लगी। आसमान में बादल थे मम्मी, fred बोला, खाते समय अपना मुँह बंद रखो, मिसेस वीजली ने डांटते हुए कहा। जॉर्ज ने कहा, मम्मी वे इसे भूखा रख रहे थे और तुम भी चुप रहो, मिसेस वीजली बोली। परंतु ये सुनने के बाद वे थोड़ी नरमी से हैरी के लिए ब्रेड काटकर उस पर मक्खन लगाने लगी। उसी पल एक ऐसा व्यवधान हुआ जिससे बातचीत का विषय ही बदल गया। लाल बालों वाली एक छोटी लड़की लंबी नाइट ड्रेस में किचन में आई, चीखी और दौड़कर बाहर चली गई। रॉन ने धीमे से हैरी को बताया, जिनी मेरी बहन, वो पूरी गर्मियों भर तुम्हारे बारे में बातें करती रही। हाँ हैरी, वो तुम्हारा ऑटोग्राफ लेना चाहेगी, fred ने मुस्कुराते हुए कहा। परंतु तभी उसकी आँखें अपनी माँ की आँखों से मिली और उसने आगे कुछ कहे बगैर अपनी प्लेट पर चेहरा झुका लिया। चारों प्लेटें खाली होने तक किसी ने कुछ भी नहीं कहा, जिसमें आश्चर्यजनक रूप से बहुत कम समय लगा। fred जम्हाई लेते हुए बोला, ओफो, मैं थक गया हूँ। उसने अपना छुरी कांटा रखते हुए कहा, मुझे लगता है कि अब मैं सो जाऊँ और तुम नहीं सोओगे, मिसेस वीजली ने उसकी बात काटते हुए कहा। तुम अपनी गलती की वजह से सारी रात जागे हो। तुम आज बगीचे के बौनों का सफाया करोगे। वे फिर हाथ से निकलते जा रहे हैं। ओ मम्मी, और तुम दोनों भी। उन्होंने रॉन और जॉर्ज पर कहर डालती निगाहें डालते हुए कहा, परंतु हैरी की तरफ देखते हुए वे बोली, तुम सोने जा सकते हो बेटे। तुमने इनसे उस कमबख्त कार को उड़ाने के लिए नहीं कहा था। परंतु हैरी को तो नींद नहीं आ रही थी, इसलिए वो जल्दी से बोला, मैं रॉन की मदद करूँगा। मैंने कभी बौनों का सफाया होते नहीं देखा है। मदद करने का तुम्हारा इरादा बहुत अच्छा है बेटे, परंतु ये बहुत नीरस काम है, मिसेस वीजली ने कहा। चलो देखते हैं इस विषय पर लॉकहार्ट क्या कहते हैं। उन्होंने अलमारी में रखी किताबों के ढेर में से एक भारी किताब खींचकर निकाली। जॉर्ज ने दर्द भरी आह निकाली। मम्मी, हमें मालूम है बगीचे से बौनों का सफाया कैसे किया जाता है। हैरी ने मिसेस वीजली के हाथों में रखी पुस्तक का कवर देखा। उस पर चमकदार सुनहरे अक्षरों में ये शब्द लिखे थे, गिल्डरॉय लॉकहार्ट की घरेलू कीटनाशक मार्गदर्शिका। आगे एक बड़ा चित्र था जिसमें उड़ते सुनहरे बालों और चमकती नीली आँखों वाला एक बहुत ही आकर्षक जादूगर था। जैसा जादू की दुनिया में हमेशा होता था, चित्र हिल रहा था। हैरी समझ गया कि यही गिल्डरॉय होगा। वो जादूगर सबकी तरफ ढीठ अंदाज में आँख मारता रहा और मिसेस वीजली उसे देखकर खुश होती रहीं। उन्होंने कहा, बड़े कमाल के जादूगर हैं, घरेलू कीटों के बारे में वे सब कुछ जानते हैं। इस पुस्तक का कोई जवाब नहीं। fred ने सबको सुनाई देने वाली फुसफुसाहट में कहा, मम्मी लॉकहार्ट की बहुत बड़ी फैन है। मिसेस वीजली के गाल थोड़े गुलाबी हो गए जब वे बोली, बेवकूफ़ों जैसी बातें मत करो। अच्छा ठीक है, अगर तुम सोचते हो कि तुम में लॉकहार्ट से ज़्यादा ज्ञान है तो तुम जाओ और ये काम करके बता दो। जब मैं बगीचे की जांच करने आऊंगी तब अगर मुझे वहां एक भी बौना मिल गया तो तुम्हारी खैर नहीं है। उबासी लेते और बड़बड़ाते हुए वीजली बंधु धीमे कदमों से बाहर की तरफ चल दिए। हैरी उनके पीछे था। बगीचा बड़ा था और हैरी के हिसाब से ये बिल्कुल वैसा ही था जैसा बगीचे को होना चाहिए। डर्सली दंपति को ये पसंद नहीं आया होता। इसमें बहुत खरपतवार उगाई थी और घास भी बहुत बड़ी हो चुकी थी। इसकी दीवारों के चारों तरफ गांठदार पेड़ थे। हर क्यारी में ऐसे पौधे लगे थे जिन्हें हैरी ने पहले कभी नहीं देखा था और मेढकों से भरा एक बड़ा हरा तालाब था। क्या तुम जानते हो कि मगलुओं के बगीचों में भी बौने होते हैं? हैरी ने लॉन पार करते हुए रॉन को बताया। हाँ, मैंने उन चीज़ों को देखा है जिसे मगलू बौना समझते हैं, रॉन ने कहा और अपने सिर को एक झाड़ी में अंदर डालते हुए कहा, जैसे क्रिसमस के समय उगने वाले मछली पकड़ने की छड़ी जैसे मोटे और नाटे पौधे। जोरदार हाथापाई की आवाज़ आई, झाड़ी हिली और रॉन सीधा खड़ा हो गया। ये एक बौना है, उसने संजीदगी से कहा। मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो, बौना चीखा। वो बौना क्रिसमस के समय उगने वाले पौधे की तरह कतई नहीं था। ये छोटा और चमड़े जैसा दिख रहा था, जिसका बड़ा गांठदार और गंजा सिर बिल्कुल आलू जैसा था। रॉन ने उसे एक हाथ की दूरी पर पकड़े रखा। इस बीच बौना अपने सींगदार छोटे पैरों से उसे मारने की कोशिश कर रहा था। रॉन ने उसे टखनों के पास से पकड़ा और उल्टा लटका दिया। रॉन बोला, यही करना पड़ता है। उसने बौने को अपने सिर के ऊपर उठाया। मुझे छोड़ दो, और फंदे की तरह लंबे चक्कर में गोल गोल घुमाने लगा। हैरी के चेहरे पर सदमे के भाव देखकर रॉन ने आगे कहा, इससे उन्हें चोट नहीं पहुंचती। आपको बस उन्हें सचमुच चकराना होता है ताकि वे दोबारा अपने बिल का रास्ता न खोज सकें। फिर उसने बौने के टखने छोड़ दिए और वो हवा में बीस फुट उड़ा और धम की आवाज़ के साथ बागड़ के उस पार मैदान में जाकर गिरा। कोई खास नहीं, fred बोला, मैं शर्त लगा सकता हूँ कि मेरा बौना उस ठूंठ के पार जाकर गिरेगा। हैरी ने जल्दी ही ये सीख लिया कि बौनों के लिए दुखी नहीं होना चाहिए। जब उसने अपना पहला बौना पकड़ा तो उसने फैसला किया कि वो उसे सिर्फ बागड़ के पार फेंकेगा, परंतु बौने ने उसकी कमजोरी भांप ली और अपने ब्लेड की तरह नुकीले दांत हैरी की उंगली में गड़ा दिए। हैरी को उसे खुद से दूर हटाने के लिए बहुत कोशिश करनी पड़ी जब तक कि ये आवाज़ नहीं आई, वाह हैरी, ये पचास फुट दूर गिरा होगा। हवा जल्दी ही उड़ते हुए बौने से भर गई। देखो, उनमें ज़्यादा बुद्धि नहीं होती, जॉर्ज ने पांच छह बौनों को एक साथ पकड़ते हुए कहा। जैसे ही उन्हें पता चलता है कि बौनों का सफाया हो रहा है तो वे इसे देखने के लिए बाहर निकल आते हैं। अब तक तो उन्हें अंदर रहना सीख लेना चाहिए था। जल्दी ही मैदान में गिरे बहुत सारे बौने अलग अलग लाइनें बनाकर दूर जाने लगे। उनके छोटे कंधे झुके हुए थे।
जब वे बौनों को मैदान के दूसरी तरफ़ बागड़ में गायब होते देख रहे थे तो रॉन बोला, वे दोबारा लौट आएँगे। उन्हें ये जगह बहुत पसंद है। डैडी उनके प्रति बहुत नर्म है। उन्हें बौने बहुत मज़ेदार लगते हैं। तभी अगला दरवाज़ा धड़ाम से बंद हुआ। वे लौट आए हैं, जॉर्ज ने कहा। डैडी घर आ गए। वे लोग बगीचे से जल्दी जल्दी भागते हुए घर में घुस गए। मिस्टर वीजली अपना चश्मा उतार चुके थे और आँखें बंद करके किचन में एक कुर्सी पर बैठे थे। वे दुबले थे और गंजे हो रहे थे, परंतु उनके सिर पर जो थोड़े बहुत बाल बचे थे, वे भी उनके बच्चों की तरह ही लाल थे। वे लंबा हरा दुशाला पहने थे, जो यात्रा की वजह से धूल और सिलवटों से भरा था। जब सब बच्चे उनके चारों तरफ़ बैठ गए तो वे चाय की केतली को टटोलते हुए बुदबुदाए, आज बहुत काम करना था। और बूढ़े मंडनगस फ्लेचर ने मुझ पर तब हमला करने की कोशिश की जब मेरी पीठ उसकी तरफ़ थी। मिस्टर वीजली ने चाय का एक लंबा घूंट लिया और आ भरी। fred ने उत्सुकता से पूछा, कुछ मिला डैडी? मिस्टर वीजली ने उबासी लेते हुए कहा, मुझे सिर्फ़ कुछ सिकुड़ने वाली चाबियाँ और एक काटने वाली केतली मिली। कुछ बहुत गंभीर सामान भी था जो मेरे विभाग में नहीं आता था। मॉर्टलेक को बहुत अजीब सी बिल्लियों के बारे में पूछताछ के लिए हिरासत में ले लिया गया है, परंतु भगवान का शुक्र है कि ये प्रायोगिक मंत्रों की समिति का काम है। जॉर्ज ने पूछा, कोई दरवाजे की चाबियों को सिकुड़ने वाली क्यों बनाता है? सिर्फ़ मगलों को परेशान करने के लिए, मिस्टर वीजली ने आ भरते हुए कहा, उन्हें ऐसी चाबी भेज दो जो सिकुड़ते सिकुड़ते गायब हो जाए, ताकि जब उन्हें उसकी ज़रूरत पड़े तो वो उन्हें कभी ना मिले। ज़ाहिर है, किसी को इस बात के लिए अपराधी सिद्ध करना बहुत कठिन होता है, क्योंकि कोई भी मगलू ये मानने को तैयार नहीं होगा। उसकी चाबी सिकुड़ती रहती है। वे इस बात पर ज़ोर देते हैं कि उनकी चाबी उनसे खो जाती है। भगवान उनका भला करे। वे जादू को नज़रअंदाज करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं, चाहे वो उनकी आँखों के सामने ही क्यों ना हो रहा हो। परंतु तुम यकीन नहीं करोगे कि हमारे जादूगर किस तरह की चीज़ों पर जादू करते हैं, जैसे कारों पर। मिसेस वीजली आ गई थी और एक लंबे पोकर को तलवार की तरह लहरा रही थी। मिस्टर वीजली की आँखें तत्काल खुल गईं। वे अपराधी भाव से अपनी पत्नी को घूरते रहे। कार मौली? हाँ आर्थर, कार। मिसेस वीजली बोली और उनकी आँखों से जैसे चिंगारियाँ निकल रही थी। जरा कल्पना करो, एक जादूगर एक जंग लगी पुरानी कार खरीदता है और अपनी पत्नी से कहता है, वो सिर्फ़ इसके पुर्जे अलग अलग करके ये देखना चाहता है कि ये किस तरह काम करती है, जबकि दरअसल वो इसे उड़ाने के लिए इस पर जादू करना चाहता है। मिस्टर वीजली पल के झपकाने लगे। डार्लिंग, मैं सोचता हूँ तुम्हें ये मालूम होना चाहिए कि वो ये काम कानून के भीतर रहकर कर रहा है। हालाँकि ये बेहतर होता कि वो अपनी पत्नी को सच्चाई बता देता। तुम्हें ये पता नहीं है कि कानून में एक बचाव का रास्ता है, जब तक कि वो कार को उड़ाने का इरादा न रखता हो, तब तक ये तथ्य कि कार उड़ सकती है उसे अपराधी नहीं मिसेस वीजली चिल्लाकर बोली, arthurweesely, जब तुमने ये कानून लिखा था तो तुमने जानबूझकर इसमें बचाव का ये रास्ता छोड़ा था ताकि तुम अपने गैरेज में मंगलुओं के कबाड़ के साथ उठापटक करते रहो। और तुम्हारी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि हैरी आज सुबह उसी कार में आया है जिसे तुम उड़ाने का इरादा नहीं रखते थे। हैरी? मिस्टर वीजली ने सपाट अंदाज में पूछा, कौन हैरी? उन्होंने चारों तरफ देखा। हैरी को देखते ही वे उछल पड़े, हे भगवान, क्या ये हैरी पॉटर है? तुमसे मिलकर बहुत खुशी हुई। रॉन ने तुम्हारे बारे में बहुत कुछ बताया है। तुम्हारे बेटे कल रात को कार उड़ाकर हैरी के घर तक गए और वहां से उसे ले आए, मिसेस वीजली चिल्लाई। इस बारे में तुम्हें क्या कहना है? क्या सचमुच? मिस्टर वीजली ने उत्सुकता से पूछा। कार कैसे उड़ी? मेरा मेरा मतलब है। परंतु जब उन्होंने मिसेस वीजली की आंखों से अंगारे निकलते देखे तो अटकते हुए बोले, तुमने बहुत गलत काम किया है लड़कों, सचमुच बहुत गलत काम किया है। जैसे ही मिसेस वीजली किसी बड़े मेढक की तरह फूलने लगी, रॉन ने हैरी से बुदबुदा कर कहा, अब हमें इन्हें आपस में निपटने देते हैं। वे किचन से बाहर निकले और एक सकरे गलियारे से होते हुए ऊबड़ खाबड़ सीढ़ियों पर आए जो लहराती हुई घर के ऊपरी हिस्से में जा रही थी। तीसरी मंजिल पर एक दरवाज़ा आधा खुला था। हैरी को उसमें से चमकती भूरी आंखें दिखीं जो उसकी तरफ घूर रही थी। उसके बाद दरवाज़ा जल्दी से बंद हो गया। जीनी, रॉन बोला, तुम नहीं जानते उसका शर्माना कितना अजीब बात है। वो आमतौर पर कभी चुप नहीं रहती। वे दो मंजिल और चढ़े जब तक कि एक ऐसे दरवाजे पर नहीं पहुंच गए जिसका पेंट उखड़ा था और जिस पर एक छोटी तख्ती लगी थी, रोनाल्ड का कमरा। हैरी अंदर घुसा। उसका सिर कमरे की लगभग ढलवां छत को छू रहा था। उसने पलकें झपकाई। ऐसा लग रहा था जैसे वो किसी भट्टी में घुस गया हो, क्योंकि रॉन के कमरे की लगभग हर चीज़ भड़कीले नारंगी रंग की थी। बिस्तर की चादर, दीवारें, यहाँ तक कि छत भी। फिर हैरी को एहसास हुआ कि रॉन ने फटे पुराने वॉलपेपर को सात जादूगरनियों और जादूगरों के पोस्टर से पूरी तरह से ढक रखा था, जो सब भड़कीले नारंगी दुशाले पहने थे, जादुई झाड़ुएं थामे थे और उत्साह से हाथ हिला रहे थे। तुम्हारी क्विडिच टीम? हैरी ने पूछा। द चडली कैनन्स, रॉन ने नारंगी चादर की तरफ इशारा करते हुए कहा, जिस पर काले अक्षरों में दो बड़े सी लिखे थे और एक तेज गति से चलता तोप का गोला बना था, लीग में नवे स्थान पर। रॉन की स्कूल की मंत्रों वाली किताबों का ढेर एक कोने में अस्त व्यस्त तरीके से लगा था। पास ही कॉमिक्स का ढेर था, जिन सभी में पागल मगलू मार्टिन मिग्स के रहस्यमय कारनामे थे। रॉन की जादुई छड़ी मछली के टैंक के ऊपर पड़ी थी, जो खिड़की की दहलीज पर रखा था और मेढक के अंडों से भरा था। उसके बगल में रॉन का मोटा भूरा चूहा स्क्रैबर्स लेटा था, जो सूरज की रोशनी में झपकी ले रहा था। हैरी फर्श पर पड़े अपने आप फिटने वाले ताश के पत्तों की गड्डी को लांघते हुए छोटी खिड़की से बाहर देखने लगा। बहुत नीचे मैदान में उसे बौनों का झुंड दिख रहा था, जो एक एक करके बगीचे की बाकड़ के अंदर दोबारा घुस रहे थे। फिर वो रॉन की तरफ़ देखने के लिए पलटा, जो उसकी तरफ़ लगभग अधीरता से देख रहा था, जैसे उसकी राय जानने का इंतज़ार कर रहा हो। ये थोड़ा छोटा है, रॉन ने तत्काल कहा। उस कमरे की तरह नहीं है जो उन मगलुओं के साथ रहते समय तुम्हारे पास था, और मैं सीधे अटारी में रहने वाले पिशाच के नीचे रहता हूँ, जो हमेशा पाइप को ज़ोर ज़ोर से बजाता रहता है और चीखता रहता है। परंतु हैरी एक चौड़ी मुस्कान के साथ बोला, मैं जितने भी घरों में रहा हूँ, ये उनमें से सबसे अच्छा घर है। रॉन के कान गुलाबी हो गए। तो अब हैरी रॉन के घर तो पहुँच गया है, यानी कि अब वो हॉगवर्ट्स जा पाएगा। लेकिन इसके पहले उसे अपनी किताबें भी तो खरीदनी हैं और नए साल के लिए कुछ ज़रूरी सामान भी। तो अगले भाग में जानेंगे कि हैरी कैसे पहुंचेगा छू मंतर गली। आप बने रहिए youtuber mausi ki kahaniyan के साथ और सुनते रहिए हैरी पॉटर की मज़ेदार कहानी।